Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम Direct और Indirect Speech की एक्सरसाइज नंबर 22 सॉल्व करेंगे। यह exercise class 10th English excellent guide से ली गई है। तो देखते हैं हम इसका पहला sentence, what a pleasant surprise she said. तो इस एक्सरसाइज में ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस और, आ, इसके बाद है इम्परेटिव और अफर्मेटिव, सभी प्रकार के सेंटेंस आपको मिल जाएंगे। अब देखते हैं इस सेंटेंस को समझते हैं पहले। What a pleasant surprise she said. उसने कहा कितना सुखद, ये सरप्राइज का मतलब आश्चर्य, कितना सुखद आश्चर्य है। तो देखिए इस सेंटेंस को कंप्लीट लिखा जाता है, what a pleasant surprise it is. It is लगा हुआ होना चाहिए और उसके बाद आता है मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन। अब देखिए जनरली इतना हटा दिया जाता है, ये it is जो लिखा है इसको हटा करके ये शॉर्ट में लिखते हैं what a pleasant surprise. तो देखिए हम इसको चेंज किस प्रकार से करते हैं। इसमें सरप्राइज यानी कि आश्चर्य का भाव है, तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में क्या करते हैं, जब आश्चर्य का भाव आता है तब हम सब्जेक्ट सी के बाद लिखेंगे सेड की जगह पर एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज। और जब जॉय यानी कि खुशी का भाव होता है तब हम लिखते हैं एक्सक्लेम्ड विद जॉय या हैप्पीनेस। और जब दुख का भाव होता है तब हम लिखते हैं एक्सक्लेम्ड विद, आ, सर, आ, सॉरो या ग्रीफ। तो यहाँ पर देखिए सरप्राइज का भाव है तो हमने लिखा है सेड की जगह पर exclaimed with surprise. Conjunction that लगता है। इसके बाद देखिए अब इनको तो हटा दिया गया है, लेकिन Direct से जब Indirect में बदला गया है तो इनको लगा दिया जाएगा, इट बनेगा सब्जेक्ट और इज का हो जाएगा वॉज। उसके बाद आ, और देखिए व्हाट आ बदलेगा वेरी में, वेरी और प्लीजेंट सरप्राइज ये लग, लग जाएगा पूरा लास्ट में। अब देखिए एक बात और है इसमें कि इसमें सरप्राइज लिखा हुआ है तो इससे पता चल रहा है कि सेंटेंस में सरप्राइज का ही भाव है। तो देखिए विद सरप्राइज ये हम हटा भी सकते हैं, ये हटाने पर भी सेंटेंस कंप्लीट और सही माना जाएगा। तो अगर हम बोलें she exclaimed that it was a very pleasant surprise, तो ये सेंटेंस भी एकदम करेक्ट है। इसके बाद हम देखते हैं दूसरा sentence, all right I will do it the way you want he said. उसने कहा ठीक है मैं इसे कर लूँगा उस तरीके से जिस तरीके से आप चाहते हैं। तो देखिए इसमें सब्जेक्ट है ही, अब अंदर देखिए यू दिया हुआ है तो हम ऑब्जेक्ट मानते हैं, ऑब्जेक्ट हम हिम मान सकते हैं या मी मान सकते हैं।
यहाँ पर देखिए उसने कहा कि ठीक है, मैं उस तरीके से करूँगा जिस तरीके से आप चाहते हैं, यानी कि उसने बात को एक्सेप्ट कर लिया, स्वीकार कर लिया। तो सेड की जगह पर यदि हम एक्सेप्टेड लिख देंगे तब हम ये ऑल राइट को हटा देंगे, तो हो जाएगा ही एक्सेप्टेड दैट। अब देखिए अंदर यू दिया है तो हमें ऑब्जेक्ट मानना पड़ेगा, तो ऑब्जेक्ट हम किस प्रकार से मानेंगे, एंड टोल्ड मी, इसके बाद दैट लगेगा, और मुझसे कहा कि। अब जनरली क्या होता है कि इससे सेंटेंस हो जाता है बड़ा तो इसको हटा भी देते हैं, अगर इतना ना भी लिखें तब भी चल जाएगा। तो ही एक्सेप्टेड दैट, सीधा दैट, टोल्ड मी ऑब्जेक्ट नहीं लिखना है, यहाँ पर, यहाँ पर मी नहीं लिख सकते हैं, ही एक्सेप्टेड मी, इसका तो मतलब ही बदल जाएगा, इसका अर्थ हो जाएगा कि उसने मुझे स्वीकार कर लिया। अब देखिए कंजंक्शन दैट लगा, ऑल राइट हट जाएगा, आई क्या हो जाएगा ही के अनुसार ही में, और ये सेल लगा है तो हो जाएगा वुड, ही के अनुसार वुड होता है, डू का डू रहेगा, यहाँ पर इट, इट यहाँ पर होना चाहिए, लिखा नहीं है गलती से इट। उसके बाद द वे और यू का हो जाएगा आई। हम ऑब्जेक्ट मान के चलेंगे कि हमने ऑब्जेक्ट मी माना है, उसी के अनुसार इसको, इस यू को चेंज कर देंगे, चेंज कर देंगे, आई हो गया। वांट देखिए ये है फर्स्ट फॉर्म तो सेकंड फॉर्म हो जाएगी वांटेड, तो ये हो गया he accepted that he would do the way I wanted. ये बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस है, इसको ऐसे भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ही टोल्ड मी, ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ही टोल्ड मी दैट, उसके बाद कंजंक्शन दैट लगाएंगे, यहाँ पर दैट लगेगा, फिर ऑल राइट और आई का हो जाएगा ही, फिर would do it the way I wanted, इस प्रकार से भी बना सकते हैं। तीसरा देखते हैं, I can swim across the most turbulent river, he said, उसने कहा। तो ये तो अफर्मेटिव है, काफ़ी इजी है। आई का हो जाएगा, सॉरी ये ही, ही सेड दैट, और आई देखिए फर्स्ट पर्सन है, ही के अनुसार ही हो जाएगा, कैन का कुड, और पूरा सेम टू सेम। इसके बाद हम देखते हैं चौथा। चौथा है why don't you try lifting it with a crowbar he said. ये भी ये है डबल इंट्रोगेटिव, तो इसमें देखिए यू दिया है तो हमें ऑब्जेक्ट मानना पड़ेगा, ही आस्क्ड ऑब्जेक्ट मान लिया मी। डबल इंट्रोगेटिव में क्या करते हैं, जो रिपोर्टिंग वर्ब होती है वो हम लिखते हैं आस्क्ड या इंक्वायर्ड ऑफ। उसके बाद देखिए कंजंक्शन, ये प्रश्नवाचक शब्द ही होता है, और देखिए असर्टिव का क्रम लगाते हैं, पहले करता यू, और यू बदलेगा भी मी के अनुसार आई हो जाएगा। डोंट प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा पास्ट इंडेफिनिट में, did not try lifting with a crowbar.
He asked me why I didn't try lifting with it, lifting it with a crowbar. पांचवा, you can't search my house without a warrant said the woman. यहाँ पर भी देखिए यू दिया है और इसका ऑब्जेक्ट नहीं दिया, तो the woman told me that, me मान लिया ऑब्जेक्ट, दैट लगा है और यू बदल जाएगा मी के अनुसार आई हो जाएगा। कैन नॉट का कुड नॉट, ये कांट बोलते इसको, तो हमने लिखा शॉर्ट में कुडंट। सर्च, उसके बाद माई, देखिए माई फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा। वुमेन का प्रोनाउन सी और सी का संबंध कारक, क्योंकि माई संबंध कारक है तो यहाँ पर संबंध कारक हर आ गया, house without a warrant. The woman told me that I couldn't search her house without a warrant. छठवां देखते हैं, you make us work too hard the maid said. Maid means होता नौकरानी। नौकरानी ने कहा कि आप हमसे बहुत कठिन परिश्रम करवाते हो। तो देखिए द मैड टोल्ड देम, यहाँ पर देखिए यू दिया ना, इस वजह से हमने ऑब्जेक्ट मान लिया देम, हिम मान सकते हैं, तो देम माना है, कोई भी ऑब्जेक्टिव केस होना चाहिए, मी मान सकते हैं, हर मान सकते हैं। कंजंक्शन दैट लगा और यू देम के अनुसार हो गया। यू कर्ता कारक है, देम का कर्ता कारक दे, मेक की सेकंड फॉर्म मेड, अस देखिए ये फर्स्ट पर्सन है, सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा। अब मेड का प्रोनाउन तो सी होगा, लेकिन सी एक वचन है और अस है बहुवचन, यानी कि जो मैड है वो अकेली नहीं है, वो बहुत सारे लोगों के बारे में बात कर रही है। तो, तो उनका प्रोनाउन होगा दे और अस की जगह पर देम आ जाएगा, ठीक है ना, अस की जगह पर हर नहीं आ सकता है। उसके बाद वर्क टू हार्ड। इसके बाद हम सातवां देखते हैं, yes I cut down the tree the man said. Man ने कहा कि हाँ मैंने पे-, पेड़ काटे। तो मैन ने देखिए यस लगा, इस वजह से हम क्या करेंगे, ये रिपोर्टिंग वर्ब कर देंगे accepted. The man accepted that, या एग्रीड भी लिख सकते हैं। अब यस हट जाएगा क्योंकि एक्सेप्टेड हो गया, आई मैन के अनुसार ही हो जाएगा। अब कट डाउन पास्ट इंडेफिनिट है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट भी माना जा सकता है क्योंकि कट की सेकंड फॉर्म भी कट होती है। अब पास्ट इंडेफिनिट मान के चला, उस उसके अकॉर्डिंग इसको कन्वर्ट कर दिया पास्ट परफेक्ट में, तो हैड लगा दिया, had cut down the tree. आठवां देखते हैं, stop that noise and start working said the teacher. Teacher ने कहा कि ये आवाज़ करना बंद करो और काम करना चालू कर दो। इम्परेटिव है ये, इम्परेटिव सेंटेंस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होते हैं और इम्परेटिव सेंटेंस में सेड की जगह पर हम रखते हैं, अ, ऑर्डर्ड, रिक्वेस्टेड या एडवाइज्ड। तो टीचर ने एडवाइस दी, the teacher, sorry sorry teacher ने यहाँ पर ऑर्डर दिया है, टीचर ने the teacher ordered, conjunction to लगेगा, उसके बाद stop that noise and start working, ये पूरा एज इट इज़। इसके बाद हम देखते हैं नौवा, we can't take any decision without the entire board being present said the secretary. Secretary ने कहा कि हम कोई भी पूरे बोर्ड के प्रेजेंट, अ, की उपस्थिति के बिना कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते हैं। तो देखिए सेक्रेटरी ने केवल स्वयं के बारे में नहीं कहा, सेक्रेटरी जो बहुत सारे होंगे उन्होंने सभी के बारे में कहा है। द सेक्रेटरी सेड का सेड दैट, अब वी देखिए सेक्रेटरी का प्रोनाउन ही होगा लेकिन उसके अनुसार चेंज नहीं होगा क्योंकि इसने सभी लोगों की बात की है तो वी की जगह पर दे आ जाएगा। कांट का कुड नॉट, कुडंट भी लिख सकते हैं शॉर्ट में। टेक एनी डिसीजन और पूरा एज इट इज़ होगा, यहाँ पर कोई भी चेंज नहीं होना है। इसके बाद है दस, अभी बारह तक है। दसवां देखिए, I want to tell you something confidential he said. तो देखिए कॉन्फिडेंशियल मतलब कोई गुप्त बात बताना चाहते हैं आपको। तो he said, he told me, object इसलिए माना क्योंकि देखिए अंदर यू है और इसका ऑब्जेक्ट नहीं है तो ऑब्जेक्ट मानना पड़ेगा, कंजंक्शन दैट लगेगा, अफर्मेटिव सेंटेंस है इस वजह से। आई ही के अनुसार हो जाएगा ही, वांट ये फर्स्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म हो, हो जाएगी वांटेड। टू टेल यू बदलेगा मी के अनुसार मी आ जाएगा, something confidential as it is होगा। इसके बाद देखते हैं ग्यारहवा, you, you must finish this work before you leave the boss said to his typist. Typist boss ने अपने टाइपिस्ट से कहा कि आपको काम फिनिश करना होगा तुम्हारे जाने से पहले। तो बॉस, सेड की जगह पर आ जाए, आ जाएगा told his typist that, you बदलेगा टाइपिस्ट के अनुसार ही हो जाएगा, must finish that work, this work का दैट वर्क बिफोर, और यू देखिए यू फिर से टाइपिस्ट के अनुसार ही हो जाएगा, लीव की सेकंड फॉर्म हो जाएगी लेफ्ट। बारहवां है that is my umbrella you are working with said the old man. तो इसे आपको, अ, Indirect Speech में बदलना है और इसे वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखिए। यदि आपका सेंटेंस सही होगा तो मैं आपका रिप्लाई दे दूंगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।